नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का उत्रखंड पोस्ट पर उत्रखंड से बड़ी खबर मिली है कॉंग्रेस पार्टी जनवरी के पहले हफ्ते में प्रतियाशियों की सूची जारी करेगी कॉंग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी के चेर्मेन अश्मिनी पांडे ने यह बात प्रेस वारता में कही उन्होंने बताया कि अब तक 40 सीटों पर प्रतियाशियों का इंटरव्यू किया जा चुका है आपको बता दे कि उत्रखर्ण में विधानसबा चुनाओ को लेकर कॉंग्रेस में टिकट के लिए घमासान मचा हुआ है हरिद्वार विधानसबा में आठ और रानिपूर विधानसबा में 9 लोगों ने टिकट के लिए आवेदन किया है इसको लेकर मंगलवार को कॉंग्रेस की एक केंद्रिय टीम प्रदेश की स्क्रिनिंग कमेटी के चेर्मेन अविनाश पांडे के साथ धर्मनगरी पहुची अब ज्वालापूर में आरे नगर के पास इस्तित्षैनी आश्रम में दावेदारों के इंटर्व्यू लिये जाएंगे चलिए आपको बताते हैं रानिपूर भेल विधानसवा सीट से कि नो नेताओं ने दावेदारी पेश की है इसके लावा हरिद्वार विधानसवा सीट से भी आठ दावेदार सामने आए हैं ये चहरे कौन है चलिए आपको दिखाते हैं कॉंगर्स पार्टी के सांगठनिक जिला पौड़ी की तीन विधानसवा सीट उपर दावेदारों की तस्वीर साफ हो गई है प्रतियासी चैन के लिए स्क्रीनिंग कमेटी के सामने भी दावेदारों की हाजरी हो चुकी है आरक्सी सीट पौड़ी से टिकट के लिए 13 दावेदारों ने आवेदन की आए वहीं चौबट्टा खाल के लिए पार्टी को साथ आवेदन मिले हैं जबकि श्रीनगर सीट पर सिर्फ दो आवेदन आए चलिए आपको दिखाते हैं पौड़ी सीट पर किनकिन नेताओं ने दावेदारी पेश की है नवल किशोर, पूर्व जिला पंचाय सदश्य तामेश्वर आर्य, जिला ध्यक्स एनसी योई गौरफ सागर, पूर्व जिला महमंत्री संगटन वीर प्रताप सिंग आर्य, पूर्व विधान सबा सचीव जग्दीश चंद्रा, सेवा निवरत आयेय सुंदर लाल मुयाल, पूर्व जिला उपाद्यक्स विनोध ननौसी, हर्श लाल, केशवा नंद आर्य, प्रमोध मंद्रवाल, वीरबल मंडांगी, के साथ दो महिला प्रतियासी पूर्व दरजाधाली राज्य मंत्री अरुना कुमार और कवियत्री डॉक्टर रितु सिंग का नाम शामिल है। अब एक नजर चौबट्टा खाल विथान सबा सीट पर भी डाल दे, आपको दिखाते हैं इस सीट पर कौन-कौन से दावेदार सामने आये हैं। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें।